गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हिंदी की ऑनलाइन कक्षा में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत। बच्चों, आज हम अपनी पाठ्यपुस्तक गुलमोहर के पाठ दस, Hawa Chali कविता के पुस्तक के अभ्यास को पूरा करेंगे। इसके पहले हमने इस पाठ के पाठ कविता वाचन को किया था और पाठ, इस कविता के भावार्थ को भी जाना। इस पाठ के पठित काव्यांश को भी हमने पूरा कर लिया है और आज बारी है इस पाठ के पुस्तक के अभ्यास को पूरा करने की। तो चलिए आरंभ करें पुस्तक के अभ्यास। पृष्ठ संख्या ये पहुँच गए हम जल्दी से अपने पाठ्य पुस्तक की पाठ दस Hawa Chali के पुस्तक के अभ्यास में, और यह है पृष्ठ संख्या उन्यासी। पृष्ठ संख्या उन्यासी पर यह पुस्तक के अभ्यास है। जैसा कि मैंने पहले भी बताया आप लोगों को, इस पाठ के कठिन शब्द और शब्दार्थ हमें नहीं करने हैं तो हम उसका कोई अभ्यास नहीं करेंगे। तो चलिए आरंभ करें पुस्तक के अभ्यास के को पूरा करने की। प्रस्तुत कविता के रचयिता का नाम बताइए। इस कविता के रचयिता कौन है? इस कविता के रचयिता हैं योगेंद्र दत्त। श्री योगेंद्र दत्त हैं इस कविता के रचयिता। दूसरी, दूसरा प्रश्न है, हवा किसको बुहारती है? किसको बुहारती है हवा? पहाड़ को बुहारती। याद है ना यह पंक्ति? पहाड़ को बुहारती, बहार को पुकारती। तो यह हवा किसको बुहारती है? पहाड़ को बुहारती है। तो यहाँ पे हमने लिखा है पहाड़ और योगेंद्र दत्त। क्यों लिखा है ऐसा? क्योंकि यह तो वन और टू वर्ड में देने का, उत्तर देने के लिए कहा गया है। यह संक्षिप्त प्रश्न है तो इसलिए मैंने एक एक शब्द में ही यहाँ पे उत्तर दिए हैं। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलें। सही उत्तर के सामने सही का निशान लगाइए। कविता के आधार पर हवा में क्या नहीं है? अच्छा बताइए, इस कविता में आपने क्या जाना कि हवा में क्या नहीं है? चंचलता नहीं है, स्थिरता नहीं है या अस्थिरता नहीं है? हवा में चंचलता तो है और हवा कभी स्थिर नहीं रहती, इसलिए हवा में स्थिरता नहीं है, कभी रुकती नहीं है यह। हवा किसको पुकारती है? हवा गुबार को, बहार को या पहाड़ को? हवा गुबार को पुकारती, बहार को संवारती, पहाड़ को बुहारती और गुबार को पुकारती। हवा कुछ देर के लिए कहीं भटक जाती है, यानी उसकी मात्रा कम हो जाती है, तो क्या होता है? हम सभी बेचैन हो जाते हैं, क्योंकि बिना हवा के, बिना सांस लिए हम जी नहीं सकते। बिना हवा के हमारा जीवन संभव नहीं है, इसलिए खलबली मच जाती है।
निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। हवा कहीं बुरी, कहीं भली से क्या कहना चाहते हैं? ये यहाँ पे इस पंक्ति में हवा कहीं बुरी, कहीं भली से कवि का क्या कहना है? नाराज़ होती हवा बुरी लगती है एवं मस्ती में बहती हवा सबको भली लगती है। इस पंक्ति में कवि यही कहना चाहते हैं। अगली पंक्ति है, हवा नाराज़ हो जाती है तो क्या करती है? हवा नाराज़ होती है तो किले, शिखर तथा महलों को तितर बितर कर देती है। हवा नाराज़ होती है तो क्या करती है? बड़े चाहे कितने भी मज़बूत किले या शिखर या महल क्यों ना हो, उसे नष्ट भ्रष्ट कर देती है, तितर बितर कर देती है। निम्नलिखित काव्य पंक्तियों को अपने शब्दों में लिखिए। इसे उठा, उसे पटक, यहाँ अटक, वहाँ मटक, इसे सटक, उसे गटक। हवा का तेज झोंका वस्तुओं को उठाकर पटक देता है। हवा के झोंके से उड़कर कुछ भी कहीं अटक जाता है। हवा अपने तेज बहाव से वस्तुओं को उड़ाकर दूर ले जाती है। यहाँ पे इन पंक्तियों का यही भावार्थ है, यही अर्थ है। कभी कहीं गई भटक, मचा अजीब खलबली, Hawa Chali Hawa Chali. यदि हवा कहीं गुम हो जाती है तो हमारा जीवन बेहाल हो जाता है, खलबली मच जाती है हमारे जीवन में। हवा चलने से वातावरण खुशनुमा रहता है। अगला भाग यानी कि इस पाठ में से संबंधित व्याकरणात्मक प्रश्न, भाषा ज्ञान। भाषा ज्ञान में हमें सीखना है पर्यायवाची शब्द, तुक वाले शब्द और क्रिया के शब्द, वर्ण विच्छेद। तो हम लोग इसका अभ्यास करें। चलिए, दिए गए शब्दों के तीन तीन पर्यायवाची शब्द लिखिए। दो शब्द दिए गए हैं, हवा और पहाड़। तो हवा के तीन पर्यायवाची हैं पवन, वायु, समीर। अगला है पहाड़। पहाड़ के पर्यायवाची शब्द हैं शैल, गिरी, अचल। अगला प्रश्न है तुक वाले शब्द लिखिए। गली, गली का तुक वाला शब्द हो गया चली, उतारती, पुकारती, पड़ी, अड़ी, बिफर, शिखर, उधर, इधर, झोपड़ी, खोपड़ी।
भटक, अटक, बुहारती, संवारती। तो यहाँ पे ये जितने भी आपने शब्द देखे, तुक वाले शब्द, ये क्या हैं? उनके समान सुनने में समान तुक के लगे, उन्हें ही लिखना था। तो उसी का कोशिश की गई कि उसी के अनुसार लिखा जाए। उदाहरण के अनुसार नीचे दिए गए शब्दों के सामने उचित क्रिया शब्द लिखकर वाक्य पूरे कीजिए। क्रिया शब्द लिखना है, यानी कि जो भी शब्द दिए गए हैं यहाँ पे, उनके लिए जो क्रिया शब्द प्रयोग किए जाते हैं वो ही लिखना है आपको। हवा चलती है। हवाई जहाज क्या करता है? हवाई जहाज उड़ता है ना, हवाई जहाज उड़ता है। चिड़िया चहचहाती है। नाव, नाव क्या करती है? नाव चलती नहीं है, नाव तैरती है। सांप रेंगता है, फूल खिलता है, गाड़ी चलती है, गाड़ी भी चलती है। वर्ण विच्छेद कीजिए। रुकी, अब र में कौन सी मात्रा लगी हुई है? छोटा उ की मात्रा। क में कौन सी मात्रा लगी है? ई की मात्रा। तो र आधा, क्यों आधा? क्योंकि र को बिना स्वर के हम उच्चारण नहीं कर सकते और इसमें हमको एक ही स्वर लगाना होता है और वो है उ की मात्रा। उ की मात्रा भी स्वर है, मालूम है ना, जितने भी मात्राएं हैं वो स्वर से बने हैं। तो हमने र में उ की मात्रा लगाई रू, क में बड़ी ई की मात्रा लगाई की, रुकी। क्योंकि र में छोटा उ है इसलिए हमने छोटा उ की मात्रा के अनुसार यहाँ पे स्वर भी छोटा उ लगा दिया। अजीब, अब अ तो खुद ब खुद स्वर है, उसे तो विच्छेद करने की ज़रूरत नहीं, विच्छेद तो व्यंजन वर्ण होते हैं। ज, वो भी उसके नीचे आप देख रहे हैं हलंत लगा है, ज उसमें बड़ी ई की मात्रा लगानी है, तो मैंने यहाँ लगा लिख दिया बड़ी ई। ब, और ब में कोई मात्रा नहीं लगी, जहाँ पे कोई मात्रा ना हो वहाँ पे क्या रहता है? अ, ब। अजीब, संवारती, स, अ चंद्रबिंदु, व, आ, आ की मात्रा है, आ, र, अ, क्योंकि र में कोई मात्रा नहीं है तो अ, त, बड़ी ई, सवारती, उतावला, उ कोई मात्रा नहीं क्योंकि ये तो स्वर वर्ण है, त में आ की मात्रा यानी आ, व में अ क्योंकि इस कोई मात्रा नहीं है इसलिए, ल में आ की मात्रा लगी है तो हमने आ लिखा, उतावला।
तो यह आपने पूरा कर लिया, पृष्ठ संख्या उन्यासी और पृष्ठ संख्या अस्सी। या आपको अपनी किताब में, अपनी पुस्तक में शुद्ध शुद्ध लिखना है, चाहे तो Video की मदद से लिखें या वैसे ही जैसा कि हर बार बताया जाता है। गूगल क्लासरूम और कैंपस केयर आपकी सहायता के लिए हमेशा तैयार, तो आपको वहाँ भी इसके पीडीएफ मिल जाएंगे। और Video में भी आपकी मदद की गई है, सभी शब्दों का उच्चारण समझाया गया है, तो उच्चारण के की सहायता से भी आप लिख सकते हैं। तो Video सुनिए ध्यान से और अपने पुस्तकीय अभ्यास को पूरा कर लीजिए।